Well, in this video we are going to discuss with you the concept of integration. हम इस वीडियो में आपके साथ integration के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन से शुरू करते हैं। Integration is the inverse process of differentiation. तो अभी इससे प्रीवियस वीडियो में आपने डिफरेंशिएशन के बारे में पढ़ा है। तो जो integration है वो डिफरेंशिएशन प्रोसेस का टोटली उल्टा है। तो आपको समझना भी हमें डेफिनेशन को आगे एक्सपेंड करके कुछ इस तरीके से ही है। हम मान लेते हैं कि हमने इस फंक्शन को का डिफरेंशिएट को डिफरेंशिएट किया और डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन करने के बाद डेरिवेटिव निकालने के बाद हमारा ये आंसर आ गया। ओके, अब यदि हम इस फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास दोबारा फिर से ये फंक्शन आ जाना चाहिए। सिंपल सी बात, एक बार फिर से हम बताने की कोशिश करते हैं। देखिए, हम यदि इस फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं, इसका डेरिवेटिव निकालते हैं, डेरिवेटिव निकालने के बाद आपके पास capital F the function of x ये एक आंसर आता है। तो डेफिनेशन का मतलब ये है कि यदि आप इस फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं तो आपके पास आंसर ये आना चाहिए। सिंपल, जैसे मतलब पाँच को आप उल्टा करते हैं तो वन बाई फाइव आ जाएगा। अब वन बाई फाइव को यदि उल्टा करते हैं तो पाँच ही आने चाहिए। यही मतलब है integration और डिफरेंशिएशन का कि यदि आप इस फंक्शन का डेरिवेटिव निकालते हैं तो आपके पास ये आंसर आता है। अब यदि आप इसका इंटीग्रल निकालते हैं तो आपके पास ये आंसर दोबारा आ जाता है। इतना सा समझना है आपको integration और डिफरेंशिएशन के बारे में। तो ये जो पार्ट है ये आपके पास गिवन होगा। यदि हमारे पास किसी चीज़ का डेरिवेटिव दिया हुआ है और हमें ये वाला पार्ट निकालना है, जो टर्म हमें निकालनी है, तो process of finding the function जिसका डेरिवेटिव हमें पता है उसी को ही हम integration कहते हैं, राइट। अब हम दोबारा फिर से एक डेफिनेशन लिखते हैं और इस डेफिनेशन में हम इसी तरीके के वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे। देखिए, derivative of the function f x, इस फंक्शन का जो डेरिवेटिव है वो ये वाला पार्ट है। The derivative of the function is capital F the function of x. तो हम क्या करेंगे, then f x is called the, जो एफ एक्स होगा ये कैसे आएगा, जब हम इस capital function, function of x का यदि इंटीग्रल करेंगे तो ये आपके पास टर्म निकल आएगी। अब इसको समझिए, the derivative of a function f x, इसका जो डेरिवेटिव है वो ये आंसर है। तो एफ एक्स क्या है, एफ एक्स जो होगा वो इंटीग्रल होगा। Then f x is the, ये जो एफ एक्स होगा, अब मैं ऐसे लिख देता हूँ, then f x is the integral of this function. ये इसकी सिंपल सी डेफिनेशन हो गई। Okay, the function capital F the function of x, जिसका इंटीग्रल जो है वो एफ एक्स होगा, इसको आप इंटीग्रेंड बोलते हैं। It is so easy now to understand. ये कॉन्सेप्ट ऑफ integration हुआ। हम फिजिक्स की तर्ज पर ही आपको इसको पढ़ाना चाहते हैं, पर दुख से पढ़ा रहे हैं क्योंकि हमको आ, आपको इसको तह से बताना चाहिए था, पर वीडियो बहुत लंबे हो जाते हैं इसलिए हम इसको यहीं छोड़ रहे हैं।
सो, इसमें कुछ फंडामेंटल फार्मूलाज है जिस जिसको आपको याद रखना है और आपने इस बात को ध्यान रखना है कि जो integration और डिफरेंशिएशन है तो वो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, इन्वर्स होते हैं। तो हम दोनों को पैरेलल लेकर आपके साथ डिस्कशन करते हैं। देखिए हमारे पास है, यदि आप आपके पास ये वाला टर्म है, ये आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है कि डेरिवेटिव ऑफ एक्स जो है वो एक्स की पावर ज़ीरो आएगा। Any term raise to power zero is equal to one. D x d upon d x of x is equal to one, ये आपने पिछले वीडियो में पढ़ा है। इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम वन इंटू डी एक्स करते हैं तो वो दोबारा एक्स आ जाना चाहिए। ओके, आगे चलिए, ये फार्मूला आपने पढ़ा हुआ है, one by n plus one हो, और या हम ऐसे करते हैं, हमारे पास फार्मूला है इंटीग्रल का फार्मूला, एक्स की power n into d x हो। ओके, तो इसमें क्या होता है, जो डिफरेंशियल होता है ना, हम यदि डेरिवेटिव करें डी अपॉन डी और एक्स की पावर एन का करें तो पावर आगे आती है, बेस वैसे रहता है और उसमें से एक पावर घट जाती है और इस बेस का दोबारा फिर से डिफरेंशियल होता है। तो यहाँ उल्टा होगा, डिफरेंशियल में पावर आगे आती है और और उसमें एक एक घट जाता है, एन माइनस वन हो गया था, तो इसमें क्या होगा, पावर एक ऐड हो जाएगी और डिफरेंशियल में वो आगे आके मल्टीप्लाई होती है तो इसमें वो यहाँ डिवाइड हो जाती है, राइट। डिफरेंशियल में यहाँ एन माइनस वन होता है, यहाँ एन प्लस वन होता है। अब आप देख लीजिए, ये फार्मूला तभी एग्जिस्ट करेगा यदि एन का वैल्यू माइनस वन नहीं होना चाहिए। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप अच्छा मैथमेटिक्स करते हैं, यदि हम एन की जगह यहाँ माइनस वन सब्सटीट्यूट कर देंगे तो सारा पार्ट ज़ीरो हो जाएगा और इस टर्म को अनडिफाइंड कर देगा। तो यहाँ देखिए, अब हम ये देखते हैं कि क्या ये बात सही है। अब हम इस इंटीग्रल का डिफरेंशियल करते हैं तो हमारे पास यदि ये टर्म आ जाती है तो इसका मतलब सब कुछ सही चल रहा है। तो one upon n plus one जो है वो कांस्टेंट है, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और इसका इस पार्ट का हम डेरिवेटिव लेके देखते हैं। तो d upon d x of x की पावर एन प्लस वन का यदि हम डेरिवेटिव लेते हैं तो one by n plus one already बाहर रहेगा। ये जो पावर है एन प्लस वन ये यहाँ आगे आ जाएगी, ये देखिए एन प्लस वन आगे आ गया और बेस वैसे का वैसा रहा, यहाँ आप देख सकते हैं, और आगे एन प्लस वन से एक वन माइनस हो जाएगा तो प्लस वन और माइनस वन ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, you are left with x की पावर एन। ये देखिए ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट दोनों सेम है। आपको साफ साफ समझ आ रहा है कि जो integration और डिफरेंशिएशन है वो एक दूसरे का इन्वर्स है। आप किसी फंक्शन का डिफरेंशियल निकालते हो तो उसका जो आंसर आता है, यदि उसका इंटीग्रल करते हो तो दोबारा फिर से फंक्शन पैदा हो जाता है। अब यहाँ देखिए, यहाँ है आपके पास एक टर्म है x की पावर माइनस वन, हमने इसको इंटीग्रेट किया तो इसको हम लिख सकते हैं one by x into d x. X की पावर माइनस वन को यदि आप इसको पॉजिटिव बनाकर लिखना चाहते हैं तो one by x into d x. ये फंडामेंटल फार्मूले की फॉर्म में ही आपने याद रखना है कि यदि नीचे टर्म हो और ऊपर उसका डिफरेंशियल हो, जैसे x का जो डेरिवेटिव होगा ना वो डी एक्स हो जाएगा, तो नीचे टर्म हो ऊपर उसका डिफरेंशियल हो तो उसका जो आंसर आता है log of exponential of the term in the denominator होता है। ओके, जैसे नीचे x है ऊपर इसका डिफरेंशियल है, राइट। सो इसका जो इंटीग्रल आएगा वो log of exponential of the term in the denominator आएगा। अब आप इस टर्म का दोबारा से डेरिवेटिव निकालिए, देखते हैं कि x की पावर माइनस वन आता है या नहीं। देखिए हम इस टर्म का डिफरेंशियल करते हैं, इस टर्म का जो डिफरेंशियल आएगा वन बाई एक्स, इस, इस टर्म का डिफरेंशियल आएगा वन बाई एक्स और derivative of d upon d x of x आएगा, तो ये वाला पार्ट तो वन आ जाएगा। You are left with one by x और इसको आप एक्स की माइनस वन लिख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं वापस फिर वही टर्म हमारे पास रिप्रोड्यूस हो जाती है। ओके, अब आप यहाँ देखिए आपके पास है, ये तो सिंपल सी बात है, आपकी एक्सरसाइज के लिए हमने छोड़ दिया। यहाँ हम देखते हैं, यहाँ हम इंटीग्रेट कर रहे हैं ई की ए एक्स को हम इंटीग्रल, इंटीग्रल निकाल रहे हैं इसका, तो ये आ जाएगा ई की एक्स। तो यदि डिफरेंशियल होता, डिफरेंशियल इसका कैसे निकालते, d upon d x of e की एक्स, तो क्या होता ई की a x into d upon d x of a x, ऐसे करते हम, तो हमारा आंसर आता ए ई की ए एक्स। पर यहाँ एग्जैक्टली उल्टा होगा, यहाँ मल्टीपल में डिफरेंशियल होता है तो इस केस में डिवीज़न में डिफरेंशियल होगा जाकर, तो आगे ई की एक्स ये वैसे का वैसा रहेगा। अब ये फार्मूला है कि ये डिफरेंशियल जिसका निकलेगा डिनोमिनेटर में जाकर निकलेगा, तो ये आ जाएगा ई की एक्स डिवाइडेड बाई ए हो जाएगा। अब आप इसको प्रूव करने के लिए कि एक दूसरे का उल्टा होते हैं, आप इस टर्म का डिफरेंशियल निकालिए। तो इसमें वन बाई ए को हम कांस्टेंट मान के बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद जो ई की ए एक्स है उसका हम डेरिवेटिव निकालते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो वन बाई ए कॉन्स्टेंट है बाहर रहेगा और डिफरेंशियल में ई की एक्स एज यूजुअल रहेगा, आगे आपके पास रहेगा derivative of d upon d x of a x, तो ये क्या बन जाएगा, ओनली ए बचेगा, उसको हमने यहाँ लिखा है। तो ये आपके पास आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा वन बाई ए ई की a x into a, a से ए कैंसिल हो जाएगा, you are left with e की a x. So this so beautiful to understand it के सारे ही फार्मूला ऐसे तरीके से निकलते चले जाएँगे। हम जानते हैं कि जो साइन डी एक्स, ये तो फार्मूला है, साइन एक्स डी एक्स जो है उसका जो इंटीग्रल आएगा माइनस कॉस एक्स आएगा। हम चेक करके देख लेते हैं, यदि हम माइनस कॉस एक्स का डिफरेंशियल निकालते हैं, जो हम जानते हैं निकालना, तो वह साइन एक्स आ जाता है, तो इसका मतलब बात सही है। चलिए माइनस को पहले बाहर निकाल लीजिए, d upon d x of cos x निकालते हैं। आप जानते हैं कि कॉस का जो डेरिवेटिव होता है माइनस साइन एक्स होता है, तो माइनस और माइनस साइन एक्स, माइनस और माइनस जो प्लस हो जाएगा, you are left with only sine x, right. So then we will shift our discussion to next formula, sine a x d x क्या होना चाहिए। साइन का जो इंटीग्रल होगा वो माइनस uh, जो कॉस ए एक्स आएगा और जो आर्गूमेंट वाला पार्ट है उसका डिनोमिनेटर में जाकर डिफरेंशियल होगा, तो ये आ जाएगा minus cos a x upon a. अब आप इसी टर्म इस, इस आंसर को दोबारा फिर से उठाइए, माइनस वन बाई ए को आप बाहर निकाल लीजिए क्योंकि कांस्टेंट है, और derivative of cos a x करिए, और ये वाला जो आंसर है वो इसके साथ मैच कर जाना चाहिए। देखिए अब वन बाई ए को माइनस वन बाई ए को बाहर रखा और कॉस ए एक्स का जो डेरिवेटिव होगा minus sine cos a x का जो डेरिवेटिव होगा वो minus sine a x into a होगा, यस, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ए के साथ ए कैंसिल हो जाएगा, we are left with sine a x. So it's so beautiful to understand it. कुछ फार्मूलाज आगे हमारे पास और हैं। ये देखिए कॉस एक्स डी एक्स का जो कॉस का जो इंटीग्रल है वो साइन एक्स है। यदि हम साइन एक्स का दोबारा फिर से डिफरेंशियल करते हैं तो कॉस एक्स आ जाएगा। ऐसे ही कॉस ए एक्स का जो इंटीग्रल होगा वो होगा कॉस का इंटीग्रल साइन एक्स होता है और जो आर्गूमेंट का हम डेरिवेटिव निकालते हैं डिनोमिनेटर में जाकर, तो इसका जो डेरिवेटिव होगा वो हमारे पास ए आ जाएगा। तो this is sine a x upon a. यहाँ आप करिए इसका डिफरेंशियल निकालिए तो वन बाई ए, यहाँ से वन बाई ए वाले पार्ट को आप बाहर रख लीजिए और d upon d x derivative of this part निकालिए। तो साइन ए एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा, वन बाई ए बाहर रहा, साइन ए एक्स का डेरिवेटिव होगा कॉस ए एक्स और इस आर्गूमेंट का दोबारा फिर से डेरिवेटिव, तो d upon d x of a x यदि आप निकालते हैं तो यहाँ से सिर्फ ए आएगा। तो आप इसको लिख सकते हैं ए के साथ ए कैंसिल हो जाएगा, you are left with cos a x. Okay, तो इसी तरीके से हम आगे करते हैं कि जो secant square x d x का जो इंटीग्रल होता है वो टेंजेंट एक्स आता है। अब आप टेंजेंट एक्स का आप डिफरेंशियल निकालिए तो सीकेंट स्क्वायर एक्स आता है, ये हमें फार्मूला आपने याद किए हैं। So cosecant square x d x का जो इंटीग्रल आता है माइनस कॉट एक्स आता है, माइनस को बाहर रखिए, डेरिवेटिव ऑफ कॉट एक्स क्या आता है, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स आता है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक कोसिकेंट स्क्वायर एक्स बचेगा। It's so interesting to see it. अब ये देखिए secant secant x tangent x का जो इंटीग्रल आएगा वो सीकेंट एक्स आएगा। अब आप सीकेंट एक्स का दोबारा फिर से डेरिवेटिव करिए तो सीकेंट एक्स टेंजेंट एक्स आ जाएगा। So with the help of this you can do this also, it's having the same explanation. आप यहाँ चलिए टेन एक्स डी एक्स का जो इंटीग्रल आएगा उसको हम ऐसा लिख सकते हैं, टेन एक्स को हम लिख सकते हैं sine x upon cos x. अब हमें इसको कैसे लिखना है, हमें इसको इस तरीके से लिखना है कि कॉस एक्स जो टर्म डिनोमिनेटर में है यदि ऊपर इसका डेरिवेटिव आ जाता है तो ये log of exponential of term in the denominator बन जाएगा। तो हम क्या करते हैं, हम जानते हैं कि कॉस का जो इंटी डेरिवेटिव होता है वो माइनस साइन होता है। तो हम क्या करते हैं, माइनस से यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस से यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो कुछ नहीं होने वाला, माइनस माइनस वैसे का वैसा रहा, प्लस रहेगा। पर इसे लिखने से क्या हुआ कि जो ये टर्म इस तरीके से अरेंज हो गई कि कॉस का जो डेरिवेटिव है माइनस साइन एक्स ऊपर दिख गया आपको, तो minus sine x d x बन जाएगा। तो इस टर्म को हम कैसे ले सकते हैं, माइनस बाहर वाला सर्वाइव करेगा। और यदि ऐसा होता है कि नीचे वाले टर्म का न्यूमरेटर में डेरिवेटिव होता है तो इसका इंटीग्रल क्या आता है, log of exponential of the term in the denominator, right. So we are left with the minus log of exponential of cos of x. So यहाँ हम इसी टर्म का दोबारा फिर से डेरिवेटिव लेते हैं, तो माइनस को हम बाहर रहने देते हैं, derivative of log of exponential of cos of x. तो ये लॉग वाले टर्म का यदि आपने डिफरेंशियल निकालना तो आपको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा वन बाई this term. तो मैंने लिख दिया वन बाई कॉस एक्स हो गया। उसके बाद इसी टर्म का न्यूमरेटर में डेरिवेटिव करना होता है, तो ये आ गया derivative of cos of x. आप डेरिवेटिव को इस नोटेशन से भी लिख सकते हैं, डी अपॉन डी एक्स है इसका मतलब भी। तो derivative of cos x minus sine x हो जाएगा, तो यहाँ माइनस साइन एक्स भरेंगे, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, this is cos x sine x upon cos x, so that is tangent x. Okay, so now this question number fifteen, this is cot x d x है। तो इसको भी आप इसी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करिए। इसको हम लिख सकते हैं कॉट एक्स को आप लिख सकते हैं कॉस एक्स बटा sine x, right, into d x. अब आप क्या करें, अब आप देखें कि जो नीचे टर्म है साइन एक्स, इसका ऊपर डेरिवेटिव है कॉस एक्स, राइट। तो साइन का डेरिवेटिव कॉस है, ऊपर टर्म मिल रही है, तो कैसे लिखेंगे इसको, log of exponential of the term in the denominator. तो डिनोमिनेटर में टर्म है साइन एक्स, ओके। सो इसी तरीके से आगे चलिए, अब इस टर्म का हम दोबारा फिर से डेरिवेटिव लेते हैं, तो d upon d x of log of exponential of x, log of exponential of sine x. तो इसको कैसे करते हैं, हमने आपको पिछले uh, इस फार्मूले में बताया। सबसे पहले आपको वन बाई ये टर्म लिखनी होती है, तो इसको मैंने पहले लिखा वन बाई साइन एक्स और फिर इसी टर्म का डेरिवेटिव निकालना होता है। So derivative of the sine x, sine x का डेरिवेटिव डायरेक्ट कॉस एक्स है, तो cos x upon sine x हो जाएगा कॉट एक्स। और आप देखिए ये टर्म और ये टर्म सेम है। बड़ी मज़ेदार सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, एंड एंजॉय this. हमारे पास कुछ थ्योरम ऑफ integration होंगी, जैसे थ्योरम ऑफ integration है तो फर्स्ट थ्योरम ये है कि आपके पास कोई एक टर्म कांस्टेंट टर्म है और इस टर्म का आप इंटीग्रल निकाल रहे हैं, तो आपको क्या करना होता है, कांस्टेंट को बाहर निकाल लीजिए, बाकी जो टर्म है उसको आप इंटीग्रल कर दीजिए, प्रोवाइडेड जो ये जो u है वो x का फंक्शन होना चाहिए। Okay, second theorem of integration क्या है, यदि मान लो आपके पास अलग अलग टर्म है, जैसे एक u है या प्लस और माइनस है, कोई एक साइन होगा दोनों में से है, तो प्लस हो सकता है माइनस हो सकता है, v है, थर्ड टर्म है कोई ओमेगा है, तो इसी तरीके से इन टर्म्स का यदि आप इंटीग्रल निकालते हो तो जस्ट एक जनरल अलजेब्रा, ऑर्डिनरी अलजेब्रा आप लगा के कि आप इस टर्म का अलग निकालिए, साइन को वैसे रहने दीजिए, दूसरी टर्म ले लीजिए, साइन को वैसे रहने दीजिए, तीसरी टर्म ले लीजिए, साइन को वैसे रहने दीजिए, चाहे जितनी मर्जी टर्म है उनका आप अलग अलग से इंटीग्रल निकाल दीजिए।
अब जो फार्मूला आपको बताए हैं तो फार्मूला जब तक हम अप्लाई नहीं करते तो बच्चों को बात समझ नहीं आती है। ये देखिए हमने पहला एग्जाम्पल उठाया ये आपको समझाने के लिए कि x की क्यूब dx है, तो इसमें फार्मूला हम लगा रहे हैं। देखिए इसमें फार्मूला लगेगा x की n into D x, तो वो फार्मूला क्या होता है, उसका इंटीग्रल क्या होगा, x की पावर n में एक ऐड हो जाएगा और उतने से आप डिवाइड कर देंगे, प्रोवाइडेड n जो है वो माइनस वन नहीं होना चाहिए, must not be equal to minus one. तो यहाँ n की जगह आपके पास क्या है, थ्री, तो यदि आप यहाँ थ्री लिखेंगे तो थ्री प्लस वन हो जाएगा, यहाँ n की जगह थ्री आएगा तो थ्री प्लस वन हो जाएगा, तो बन जाएगा ये x की four upon four. So simple to do it. अब यहाँ भी हम वो ही फार्मूला लगाते हैं। एक एग्जाम्पल आपको समझाने के लिए ये बनाया, आपको इंटीग्रल निकालना है one upon under root x into d x, तो इसको हम सबसे पहले ऐसे अंडर रूट को आप ऐसे लिख सकते हैं वन अपॉन एक्स की पावर वन बाई टू, इसको ऊपर ले जाइए एक्स की power minus one by two into d x. अब यहाँ फिर फार्मूला लगाइए, आपके पास होता है एक्स की एन इंटू डी एक्स का यदि आप इंटीग्रल निकालें तो आ जाएगा एक्स की power n plus one divide by n plus one. तो यहाँ देखिए अब एक्स की power minus one by two plus one और minus one by two plus one, तो ये आ जाएगा एक्स की पावर वन बाई टू और नीचे भी वन बाई टू बचेगा। तो नीचे वाले इस डिनो फ्रैक्शन को आप ऐसे लिख सकते हैं टू एक्स की पावर वन बाई टू। तो यही जो आंसर है यहाँ निकाला हुआ है। ये क्वेश्चन है, ये है कुछ इंटीग्रल, यहाँ फार्मूला हमने कौन सा लगाया, ई की पावर यदि a x into d x होता है तो ये क्या होगा, ई की ए एक्स को हम वैसे ही रहने देते हैं और नीचे वाले पार्ट में जाकर इसके जो एक्सपन जो पावर होती है उसका डिफरेंशियल निकाल लेते हैं, तो ये आ जाएगा ई की ए एक्स डिवाइड बाई ए बचेगा, और यहाँ ए की वैल्यू कितनी है, थ्री है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ई की three x divided by three हो जाएगा। It is so easy to apply these formulas. तो हम कोशिश करेंगे कि एक एक सवाल आपको इनका करवा दिया जाए ताकि ज़रूरत पड़ने पर आप इसका फिजिक्स में इस्तेमाल कर सकें। Thank you.